मेरे प्यारे साथियों, आज हम लोग पर्यावरण की एक महत्वपूर्ण सीरीज शुरू करने जा रहे हैं और यह पर्यावरण वो पर्यावरण है जहां से परीक्षा में सीधे सीधे प्रश्न आते हैं। एक तरफ हम पाठ्यक्रम को देखेंगे, दूसरी तरफ हम पर्यावरण के हर उस बिंदु को, हर उस तथ्य को पढ़ेंगे जहां से आपकी परीक्षा में सीधे सीधे प्रश्न आते हैं। तो चलिए आज हम अपनी इस क्लास की प्रारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा ये निःशुल्क क्लास आपके लिए एज ए गेस्ट फैकल्टी के रूप में मैं E-Learning with Durgesh की तरफ से आपको उपलब्ध करा रहा हूँ। मेरा उद्देश्य है आप लोग भी सिलेक्शन लें और अपने अपने भविष्य की तरफ आगे बढ़ें। यह वीडियो आपके जीवन के लिए एक महत्वपूर्ण पहलू होगी, लेकिन उससे पहले आप कॉपी कलम लेकर बैठ जाइए ताकि जब भी हम इस तथ्य की शुरुआत करें, इस तथ्य को पढ़ना शुरू करें तो आपके सारे टॉपिक, सारे कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो जाए। क्योंकि पर्यावरण चाहे आपकी टीटी की जो परीक्षा है वहां पर इसके पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया गया है। तो जब ये टीईटी चाहे सुपर को सम्मिलित किया गया है, मतलब इसे हमें अच्छी तरह से पढ़ना होगा। पिछले अगर पाठ्यक्रम की बात करें तो लगातार पर्यावरण में चार सेक्शन से प्रश्न आते हैं, जैसे पर्यावरण, भूगोल और बायो के सेक्शन को भी सम्मिलित कर लिया गया है। साथ ही साथ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, माने चार सेक्शन से आपकी यूपीटीटी में, में प्रश्न आते हैं जहां आपका पाठ्यक्रम है। तो चलिए हम इस यूपीटीटी का जो पाठ्यक्रम है यहाँ पर आज हम लोग एक एक करके एक एक वीडियो लैक्चर के माध्यम से प्रतिदिन आपके बीच लाइव रहेंगे और हर एक तथ्य को पढ़ेंगे जहां सीधे आपके परीक्षा में प्रश्न आते हैं। सबसे पहले अगर हम पर्यावरण की बात करें तो अलग अलग फार्मूला, अलग अलग चीज़ें आपको मिलती हैं, लेकिन हम लोग उन्हीं तथ्यों को, उन्हीं टॉपिकों को पढ़ेंगे जहाँ से परीक्षा में आपके हूबहू प्रश्न आते हैं। जैसे अगर हम पर्यावरण को देखें तो पर्यावरण परिभाषा तो पूछेगा नहीं अब, तो पर्यावरण किन दो घटकों से मिलकर बना है? आपका जवाब कमेंट बॉक्स में आना चाहिए कि पर्यावरण किन किन घटकों से मिलकर बना है। हमने ये देखा, हमने ये सीखा कि पर्यावरण दो घटकों से मिलकर बना है, जिसमें पहला जो है वो है आपका जैविक घटक। अगर हम बात करें जैविक घटक, दूसरा है अजैविक घटक। यह आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से इसको समझिएगा आप लोग। अजैविक अजैविक घटक। यहाँ पर एक बात आपको और जानना होगा, अभी कुछ लोग ऊर्जा भी दिखाते हैं, देखिए अलग अलग किताबों में अलग अलग तथ्य मिलेगा, तो हम लोग को किताबी कीड़ा नहीं बनना है, ना हमें ना आपको। हमें और आपको क्या चाहिए? सिलेक्शन चाहिए, बेहतर स्कोर चाहिए। उसलिए अब हम लोग पढ़ेंगे कि जैविक घटक के अंतर्गत क्या आते हैं। तो एकदम आम बोलचाल की भाषा में प्रायः प्रश्न आपके परीक्षा में पूछा जाता है, तो जैविक घटक हम उससे मान लेते हैं सीधा सीधा कि जिसमें जीवन हो, जिसमें जीवन हो वो क्या हो गया, वो जैविक घटक के अंतर्गत आएगा। अब हमें ये देखना है किसमें किसमें जीवन पाया जाता है। आइए एक एक करके क्रम को देखते हैं। जैसे अगर हम जैविक घटक की बात करें तो पहला यहाँ पे आता है पादप। जब हम पादप की बात करते हैं, जब हम पादप की बात करते हैं तो इस पादप में समस्त पेड़ पौधे आते हैं, समस्त पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, सब कुछ इसके अंतर्गत आ जाते हैं। दूसरा अगर हम बात करते हैं पादप के नीचे तो आता है जीव जंतु।
अगर हम जीव जंतु की बात करते हैं तो समस्त जीव जंतु आते हैं, साथ ही साथ इसमें मानव भी आ जाता है, मतलब इसके अंतर्गत मानव भी आते हैं। मानव भी तो जीव जंतु हैं, माने जिसमें भी जीवन पाया जाता है उन सभी का अध्ययन हम जैविक घटक के अंतर्गत करते हैं। अगला अगर हम देखेंगे अजैविक, तो जिसमें जीवन ना हो, आप लोग आसानी से समझ सकते हैं कि जिसमें जीवन ना हो उसे हम अजैविक घटक के अंतर्गत पढ़ते हैं, उसका अध्ययन करते हैं। आइए अजैविक घटक में देखते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे पहला देखेंगे तो सबसे पहला होता है जल। जल में जीवन नहीं है, लेकिन ये अजैविक घटक का सबसे महत्वपूर्ण में से एक माना जाता है। दूसरा, जल के बाद वायु, वायु फिर आगे अगर हम बढ़ते हैं वायु के बाद तो यहाँ पर आती है मृदा। क्या आती है? मृदा। मृदा को मिट्टी कहते हैं। अभी इसे स्थलमंडल के रूप में अध्ययन करते हैं। फिर अगर हम आपको यहाँ पे देखें, अगला जो सूर्य का प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश सनलाइट, ऐसे कभी कभी देखेंगे उसे एनर्जी के रूप में अलग से अध्ययन किया जाता है, लेकिन हम लोग को क्या सिलेक्शन वाले टॉपिक पढ़ने हैं जहां से आपका सीधा सिलेक्शन हो, इसलिए हम लोग इस टॉपिक पर देखेंगे। यहाँ पे मृदा हो गया। मृदा के बाद अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे, आगे टॉपिक पे चलेंगे तो मृदा के बाद क्या आता है आपका? मृदा के बाद क्या आएगा? मृदा के बाद हम पढ़ते हैं सूर्य का प्रकाश। क्या पढ़ते हैं? सूर्य का प्रकाश, सनलाइट। क्या पढ़ेंगे हम लोग? सूर्य का प्रकाश, सनलाइट। अब इसके आधार पर अब हम लोग इसका इंट्रोडक्शन भी करेंगे। अब जैसे पूछ दिया जाए कि पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं, तो इन दोनों का जो अंतर संबंध होता है ना, जैविक अजैविक घटक का, उसे हम पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में अध्ययन करते हैं। लेकिन अभी उसे हम लोग आगे अध्ययन करेंगे। अभी बस हम लोग को इतना समझना है कि इन दोनों के बीच की कड़ी दोनों आपस में मिली जुली है। अगर इसमें से किसी एक को हटा दिया जाए, किसी एक को माइनस कर दिया जाए, तो पूरे पृथ्वी पर जीवन होगा या नहीं। आइए इसके बारे में हम लोग एक एक अध्ययन करते हैं। जैसे समस्त जीवधारियों को जीवित रहने के लिए इन अजैविक घटकों का सहारा चाहिए, और यह अजैविक घटक फिर टूटते हैं और टूटने के बाद फिर जैविक घटक से मिलते हैं। मतलब एक अंतर क्रिया होती रहती है, चक्र चलता रहता है, जिसकी वजह से हमारा पर्यावरण बना हुआ है। लेकिन इसी चक्र में कभी कभी त्रुटि आ जाती है, टूट जाता है, जिससे हम कहते हैं कि पर्यावरण में प्रदूषण बढ़ रहा है। इसी वजह से आपके पाठ्यक्रम में, आपके सिलेबस में इसे सम्मिलित किया गया है, इसे रखा गया है। इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो यही कारण है। अब हम और आगे बढ़ते हैं। जब हम और आगे बढ़ेंगे तो अब हम यहाँ पे एक चीज़ और देखेंगे, एक चीज़ और समझने का हम लोग प्रयास करेंगे, वो ये है ये है कि इनके बीच का जो अंतर संबंध है वो कैसे, इसमें किसका इसका अध्ययन किया जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग अजैविक घटक के बारे में देखते हैं, समझते हैं और पढ़ने का प्रयास करते हैं। जैसे अगर हम अजैविक घटक की बात करें तो जल से हम लोग को जो पढ़ना है उसका नाम होगा जलमंडल। क्या नाम होगा? शायद आपको दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो हमारी कलम की चलाने के तरीके से आप अपने कॉपी में नोट डाउन करते चलेगा। जल से हो जाएगा आपका जलमंडल। जल से क्या हो जाएगा? साफ साफ नहीं दिख रहा होगा आपको, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको साफ नहीं दिख रहा होगा। तो जल से क्या हो जाएगा आपका जल मंडल हो जाएगा। ठीक है, तो जलमंडल को कैसे पढ़ेंगे? देखिए जल के बिना जीवन संभव नहीं है, पूरे पृथ्वी पर बिना जल के आपका जीवन संभव नहीं है, आपको ये भी पता होना चाहिए। जलमंडल क्या है, एक प्रश्न आपके मन में आएगा, सर ये जलमंडल क्या है? तो जब जलमंडल की बात आती है तो जलमंडल पूरे पृथ्वी पर, अगर पूरे पृथ्वी की बात की जाए लगभग इकहत्तर परसेंट माने सत्तर दशमलव आठ परसेंट हिस्से पर, लगभग इकहत्तर परसेंट हिस्से पर अगर जलमंडल की बात की जाए तो लगभग ये इकहत्तर परसेंट भूभाग पर ये फैला हुआ है। इकहत्तर को मतलब हमने पूरा साफ साफ अगर हम यहाँ पे लिखना चाहें तो सत्तर दशमलव आठ परसेंट हिस्से पे, ठीक है, क्या हुआ है हमारा जलमंडल है। लेकिन इस जलमंडल के अंतर्गत अब हमें पढ़ना क्या है, आइए देख लेते हैं। इस जलमंडल के अंतर्गत हमें पहले महासागर को पढ़ना है। किसको? महासागर। ये भी आपके पाठ्यक्रम में है। देखिए आपका एक तरह से पाठ्यक्रम ही बनता जा रहा है। ये महासागर पढ़ना है। महासागर के बाद इसे समुद्र, मतलब महासागर या समुद्र, आपने देखा होगा पिछले यूपीटीटी में यहाँ से प्रश्न है कि पारिस्थितिकी सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है, सबसे ज्यादा कहाँ पाया जाता है, तो ये है महासागर। शायद आपको दिख रहा होगा, ठीक है, नहीं दिख रहा होगा तो मैं बोल रहा हूँ, लिखते तो चलिए, ठीक है, महासागर होगा। तो उसके नीचे अगर हम आए तो नदियाँ, नदियाँ भी आपके पाठ्यक्रम में है। खासकर हम भारत की नदियों की बात करें तो नदियां भी आपके पाठ्यक्रम में है। उसके बाद झीलें, तालाब, ये भी आपके पाठ्यक्रम में। तो हम यहाँ पर जलमंडल के अंतर्गत तीन टॉपिकों का अध्ययन करेंगे जो आगे चलकर, जैसे महासागर की बात करें तो पांच महासागर है, जिनमें सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर। अन्य महासागरों को हम लोग पढ़ेंगे, चाहे वो अटलांटिक महासागर हो, हिंद महासागर हो, आर्कटिक महासागर हो, दक्षिण महासागर हो, इन सभी महासागरों को पढ़ेंगे, सागरों को भी पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ से प्राय पीछे देखेंगे तो यूपीटीटी में लगातार प्रश्न पूछे गए हैं। और जब यहाँ से प्रश्न आए हैं तो हमें हर एक टॉपिक को, हर एक तथ्य को पढ़ते रहना होगा, समझते रहना होगा, चलते रहना होगा। और आगे चलेंगे तो इसके बाद ये जलमंडल हो गया। नदियों की बात करें तो नदी, जैसे अगर हम भारत की नदी पढ़ रहे हैं, जैसे यहाँ पे अगर हमें भारत की नदी पढ़ना हो, आ, जैसे माना ये हमारा इंडिया है, ठीक है, काम चलो मैंने भारत बना दिया, बहुत अच्छा तो नहीं बना, हमें भारत की नदियां पढ़ना है। तो भारत की कौन कौन सी प्रमुख नदियां हैं, इन नदियों के बारे में हम लोग को पढ़ना है। जैसे आ, कुछ नदियां ऐसा है जिनका उद्गम भारत के बाहर होता है, भारत में प्रवाहित होती हुई फिर बाहर चली जाती है। जैसे किन किन नदियों का उद्गम भारत के बाहर है, तीन ऐसे प्रमुख नदियां हैं जो आपके पाठ्यक्रम में है, पढ़ना भी है, इनका उद्गम भारत के बाहर भी हुआ है। जैसे ध्यान दीजिए कहाँ, जैसे यहाँ पे है एक आपकी निकलती है सिंधु निकलती है, सतलज निकलती है, सांगपो जो ब्रह्मपुत्र के नाम से आगे बढ़ती है। आपने देखा होगा यूपीटीटी में यहाँ से प्राय सवाल आया है कि दिहांग नदी किस नदी का उपनाम है। आगे हम लोग जब पढ़ेंगे नदियां तो मैं एक बार दोबारा इसको रिपीट कर दूंगा, मैं दोबारा इसको समझा दूंगा। जैसे दिहांग की अगर हम बात करते हैं तो सांगपो नदी के नाम से निकलती है, जिसे हम ब्रह्मपुत्रा कहते हैं। भारत में दिहांग घाट से गुजरती है, प्रवेश करती है, फिर वहाँ पे इसका नाम दिहांग हो जाता है, फिर आगे चलकर जमुना, फिर ब्रह्मपुत्रा होती है, फिर आगे जाती है, फिर इधर से गंगा नदी आती है, फिर गंगा नदी से मिलने के बाद ये इधर से बराक नदी आती है, मिलने के बाद ये मेघना नदी होकर प्रवाहित होती है बांग्लादेश में और बंगाली खाड़ी में जाके गिर जाती है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप बनाती है, असम में मांजुली द्वीप बनाती है। तो इन सभी को हम लोग आगे अध्ययन करेंगे, जब यहाँ पे नदी पाठ्यक्रम को पढ़ेंगे तब वहाँ पर हम इसे विशेष रूप से पढ़ेंगे और अध्ययन करेंगे और तथ्यों को जानेंगे ये कहाँ से और कैसे आया। ठीक है, दूसरी बात मैं एक बात थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। सभी साथी देखिए, मेरी अन्य निःशुल्क सभी जो क्लासेज हैं उसके लिए लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे तो durgesh sir सर्च करके E-Learning with Durgesh जुड़िएगा। मेरे द्वारा आप सभी को फ्री निःशुल्क क्लास मिल जाएगा जो देश हित राष्ट्र हित के लिए है। प्राय आपको नोट्स भी मिल जाएगा, वैसे डिस्क्रिप्शन में होगा। अगर अन्य कोई आपको जानकारी चाहिए उसके लिए आप यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर है, ये E-Learning with Durgesh का ऑफिस का नंबर है, हो सके इसकी जरूरत आपको पड़ जाए तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सभी क्लासेज आपकी जौनपुर जनपद से संचालित की जाती हैं और मैं यहाँ पर निःशुल्क आप, आप लोगों को अपनी आ, सेवा दे रहा हूँ, तो हो सके तो आप यहाँ निःशुल्क सेवा ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। ठीक है, हाँ, अब देखिए दूसरी बात यहाँ पर है, ये जलमंडल हो गया। जलमंडल के बाद जो अगला टॉपिक आपका आता है वो आता है वायु। अगर हम वायु की बात करें, यहाँ अगर हम वायु की बात करें, वायु का मतलब है एटमॉस्फेयर से हो गया। किससे हो गया? एटमॉस्फेयर। जैसे वायु है तो वायु के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? वायुमंडल पढ़ेंगे। यहाँ क्या पढ़ेंगे हम लोग? वायुमंडल पढ़ेंगे, वायुमंडल पढ़ेंगे। ठीक, अब वायुमंडल के बारे में जानते हैं। वायुमंडल में क्या क्या पढ़ना है? पहले तो पढ़ना है वायुमंडल का संगठन क्या है, मतलब वायुमंडल कैसे मिलकर बना है। तो कहेंगे सर पहले वायुमंडल किसे कहते हैं? वायुमंडल पृथ्वी के चारों तरफ जो वायु या गैसों का जो मिश्रण घिरा हुआ है उसे हम वायुमंडल कहते हैं। कैसे रुका हुआ है? तो ग्रेविटेशनल फोर्स माने गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से पूरी पृथ्वी के चारों तरफ क्या है, हमारा वायुमंडल रुका हुआ है। अगर सपोज that आप कल्पना करिए, अगर पृथ्वी के पास पृथ्वी के पास स्वयं की गुरुत्वाकर्षण शक्ति ना होती तो क्या होता? पृथ्वी पर वायुमंडल ही ना होता। मतलब गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से ही वायुमंडल है, और वायुमंडल है इसलिए मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं, और आप बोलेंगे हम सुन पाएंगे। मतलब यही कारण है कि हम एक दूसरे से समझ पा रहे हैं, एक दूसरे से बात कर पा रहे हैं। इसका सबसे बड़ा अगर कोई कारण है तो क्या है? वायुमंडल है। वायुमंडल में क्या पढ़ेंगे? वायुमंडल का संगठन पढ़ेंगे। यहाँ पे भी तीन टॉपिक हम लोग को पढ़ना होगा। पहला क्या पढ़ना होगा? वायुमंडल का संगठन, वायुमंडल का आ, संगठन, कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर पढ़ना होगा। उसके बाद वायुमंडल की प्रमुख परतें पढ़ना होगा, वायुमंडल की प्रमुख परतें पढ़ना होगा। संगठन में देखें तो प्रमुख गैसों से मिलकर, जैसे धूल, जलवाष्प, गैसेज। गैसेज की बात करें तो भारत वायुमंडल में कौन कौन गैसें प्रमुख रूप से पाई जाती हैं। लेकिन प्रमुखता की बात करें हम तो सबसे ज्यादा नाइट्रोजन है, अठहत्तर दशमलव जीरो आठ परसेंट है, जो पूरे वायुमंडल में सबसे ज्यादा है। सबसे ज्यादा सांद्रण वाली गैस अगर कोई है तो पूरे वायुमंडल में नाइट्रोजन है। और नाइट्रोजन पेड़ पौधों के लिए जरूरी है, तो पेड़ पौधे जो वायुमंडल से नहीं ले पाते वो जमीन से लेते हैं, और जमीन भी कैसे जाता है? हम लोग से जाता है। वैसे हम लोग को नाइट्रोजन चक्र पढ़ना होगा। उसके बाद ऑक्सीजन है, बीस दशमलव नौ पाँच परसेंट, लगभग इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन है, जिसे हम प्राणवायु कहते हैं। अगर ओ टू ना होता, sorry C O O two carbon sorry oxygen ना होता तो पृथ्वी पर जीवन ना होता। पर इन दोनों गैसों को मिला दे तो निन्यानवे परसेंट गैस अकेले है, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। ये भी प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जा सकता है। दूसरी बात, अगर हम और आगे अगर पढ़ेंगे वायुमंडल में तो आ, आ, आपका कार्बन डाइऑक्साइड आता है, फिर आर्गन आता है, आर्गन, फिर कार्बन डाइऑक्साइड आता है, फिर अन्य गैसें आते हैं, अक्रिय गैसें, सक्रिय गैसें। तो पी एच डी तो करना नहीं है आपको, सिलेक्शन लेना, आपको नौकरी करना है, या आपके पर्यावरण जो है ये U P TET, C TET, super TET सभी के पाठ्यक्रम में है और हमारा उद्देश्य आपको सिलेक्शन दिलाना है और इसलिए हम आपको अपना बेस्ट देंगे। आप भी कॉपी कलम लेकर बैठे रहिएगा, लिखते चलिएगा, वीडियो एक बार नहीं हजार बार देखिएगा, तब तक जब तक आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो जाए। उम्मीद करते हैं आपको सारे कॉन्सेप्ट धीरे धीरे करके पर दर पर समझ में आ भी रहे होंगे। आ रहे हैं ना? अरे यार तो लाइक का बटन तो दबा दीजिए, पैसे नहीं कटेंगे लोगों तक पहुंचाने के। जी हाँ, चलिए, हाँ यार कम से कम मिलनी भी दुर्गेश की तो मदद कर दीजिए, हमारी मदद ना करिए। अब ध्यान दीजिएगा, परतें की बात करें तो सबसे पहले जैसे वायुमंडल में जो है परतें हैं, क्षोभ मंडल है, उसके ऊपर अगर हम जाते हैं क्षोभ मंडल हो गया, सबसे पास का मंडल हो गया, फिर आते हैं तो समताप मंडल है, फिर है मध्य मंडल, ठीक है, फिर उसके बाद ओजोन है, आयन मंडल है, फिर आपकी बहिर्मंडल। पांच प्रकार के मंडल है, इनकी भी अलग अलग विशेषताएं हैं। क्षोभ मंडल में भारी गैसें पाई जाती हैं, जितने भी वायुमंडल में हमारे पृथ्वी के आसपास मौसम परिवर्तन होते हैं सब क्षोभ मंडल में होते हैं, भारी गैसें जहाँ होती है। वायुयान को उड़ने के लिए सबसे प्रमुख मंडल है आपका समताप मंडल, जिसमें ओजोन लेयर पाई जाती है, जहाँ पे ओ थ्री जिसे कहते हैं, सूर्य की पराबैंगनी किरणें नहीं आने देता। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को पढ़ेंगे। मध्य मंडल में हमारे वायुमंडल का सबसे कम टेम्परेचर पाया जाता है पूरे वायुमंडल का, ठीक है। उसके ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे रेडियो तरंगे हैं, उसके ऊपर जाते हैं तापमान लगातार बढ़ता जाता है। बहिर्मंडल है तो ऊंचाई पर जाने पर तापमान सबसे ज़्यादा कहाँ कम होता है, क्षोभ मंडल में। जो जो ऊंचाई पर जाएंगे तापमान कम होता जाता है, फिर मध्यमंडल के बाद फिर वो बढ़ना शुरू होता है। तो इस सब चीज़ों को भी हमें आगे पढ़ना। तो ये हमारी होगी वायुमंडल। अगर मृदा की बात करें तो यहाँ पर मृदा को मिट्टी है, मिट्टी किसे कहते हैं आप लोग कमेंट करके बताइएगा, मिट्टी किसे कहते हैं, फॉर्मूला क्या है, मतलब डिफिनीशन क्या है, कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। फिर मृदा की बात करते हैं, जैसे हम यहाँ पे मृदा शब्द लिखते हैं तो मृदा शब्द लिखने के बाद हमारे सामने स्थल मंडल आता है। क्या आता है? स्थल मंडल। आइए जानते हैं स्थल मंडल क्या है, ठीक है। अब हम लोग को यहाँ पढ़ना होगा स्थल मंडल, ध्यान दीजिएगा, स्थल मंडल। स्थल मंडल की हम बात करें तो स्थल मंडल में भी अब तीन टॉपिक यहाँ पे निकल जाएगा। कैसे, आइए ध्यान से देखते हैं। यहाँ पे भी हमें देखिए, यहाँ पे पर्वत पढ़ना होगा, फिर पठार पढ़ना होगा, फिर मैदान पढ़ना होगा। ध्यान दीजिएगा। अब जैसे महाद्वीप है, स्थलमंडल की बात करें तो पूरे पृथ्वी पर अगर स्थलमंडल का फैलाव देखा जाए तो कितना है, यह है आपका उनतीस दशमलव दो परसेंट है, ठीक है, जबकि सत्तर दशमलव आठ परसेंट है जलमंडल। तो दूसरे स्थान पर है सबसे ज़्यादा जलमंडल, उसके बाद स्थलमंडल है, ठीक है। मेरी बात समझ में आ रही है आप लोग को ना। अब देखिए अभी जो स्थलमंडल है ये लगभग उनतीस दशमलव दो परसेंट है। इस पर पर्वत है, पठार है, मैदान है, इन सभी को हमें क्या करना है, एक एक करके पढ़ना है। ये भी आपके पाठ्यक्रम में है, आपने देखा ना यहाँ पर पाठ्यक्रम में है। अब इस पाठ्यक्रम को पढ़ने के बाद पूरे भारत का पर्वतमालाएं पढ़ेंगे। जैसे अगर भारत की देखा जाए तो हिमालय पढ़ेंगे, हिमालय के चार श्रेणियाँ हैं, चार ट्रांस हिमालय पहला हो गया, इसे हम पार का हिमालय कहते हैं, फिर महान हिमालय है, लघु हिमालय है, शिवालिक श्रेणी है। इन चारों का अध्ययन करेंगे, इनकी प्रमुख चोटियों के बारे में पढ़ेंगे, इनमें पासेज हैं, दर्रे हैं, उन दर्रों को पढ़ेंगे। साथ ही साथ कुछ पश्चिमी घाट जो है यहाँ पे कुछ दर्रे पाए जाते हैं, उनको भी हमें पढ़ना है। हाँ, पश्चिमी घाट से एक प्रश्न आ चुका है, सोलह घास यूपीटीटी का पूछा प्रश्न है। सबसे ज़्यादा जैव विविधता भी पश्चिमी घाट में है, ये भी आपके प्रश्न आ चुका है। फिर हम आगे देखेंगे कि पठार की बात करें तो दक्कन ट्रैप हम लोग को पढ़ना होता है, मेघालय का पठार पढ़ना होता है, ठीक है, छोटा नागपुर का पठार पढ़ना होता है, मालवा का पठार पढ़ना होता है, ये भारत के पठार है। फिर दुनिया के पठार से भी हम लोग थोड़ा सा परिचय ले लेते हैं, क्योंकि नुकसान तो करेगा नहीं, आपको पढ़ना है, सिलेक्शन जो लेना है, इसलिए हाँ आप लोग डेली जुड़े रहिएगा। टेलीग्राम पर फेसबुक पेज E-Learning with Durgesh से निःशुल्क आपको मिलती रहेगी। बहुत सारे टीचर वहाँ पर पढ़ाते हैं, मैं भी आज एक चीफ गेस्ट फैकल्टी के रूप में यहाँ पर अपनी सेवाएँ दे दे रहा हूँ। कर भला तो हो भला, मैं अपने बचे हुए समय पर आपको कुछ बेहतर करना चाहिए तो मैं आपको कर दे रहा हूँ, ठीक है। फिर मैदान की बात करें, जैसे मैदान अगर भारतीय मैदान की बात करें, हमारे यहाँ गंगा यमुना की नदियाँ लाकर इसको पार दी हैं, जिसकी वजह से बहुत ही उपजाऊ हैं, दुनिया के सबसे ज़्यादा उपजाऊ मैदानों में से एक है भारत का, जहाँ हम आप हैं। जैसे मैं जौनपुर जनपद में हूँ, सिराज हिंद में हूँ, तो ये एक उपजाऊ है। और अच्छा, दो नदियों के बीच का क्षेत्र उपजाऊ होता है, उसे दोआब भी कहते हैं। ये भी प्रश्न आपके परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए इसे भी याद रखिएगा। और आगे हम बढ़ते हैं तो यहाँ तक आपको शायद मैं उम्मीद करता हूँ डायग्राम आपको पूरी तरह से क्लियर होता जा रहा है। अब हम सूर्य का प्रकाश करें तो ये भी आपके सीटेट सुपर टेट में सॉरी यूपी टेट प्रश्न यहाँ से आ चुके हैं। सूर्य का प्रकाश पूरी पृथ्वी पर जो ऊर्जा का स्रोत है, अगर पूरा स्रोत की हम बात करते हैं तो हमारा क्या है, सूर्य का प्रकाश, जिसे हम सनलाइट के नाम से जानते हैं पूरे पृथ्वी पर। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, पूरे पृथ्वी पर जो स्रोत है ऊर्जा का वो है सूर्य। अगर सूर्य न होता तो पृथ्वी पर जीवन ना होता। इसे ऊर्जा में भी पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर भी हम लोग इसके अध्ययन के रूप में पढ़ लेंगे। अब हम आगे आते हैं, इस स्थलमंडल, वलमंडल, वायुमंडल, वायुमंडल, सूर्य, इन सभी के मिलने के बाद इसके क्या होता है, हमारे यहाँ जीवों का जन्म होता है। जीवों का जन्म होता है, जीवों का मतलब क्या होता है, अब पादप की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे इरेज हो गया कैसे। अब हम यहाँ पे पादप को पढ़ेंगे, पादप, ठीक है। अब हम यहाँ पे जब हम पादप की बात करते हैं तो हरे पेड़ पौधे, जैसे हरे पेड़ पौधे जो होते हैं पादप कहलाते हैं। तो पादपों को जीवित रहने के लिए ये सारी चीज़ें चाहिए। अगर ये सारी चीज़ें अगर नहीं मिल पाती हैं तो जो पादप हैं वो जीवित नहीं रह पाएंगे। मेरी बात को थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। इन पादपों को जीवित रहने के लिए हमें क्या चाहिए, क्या चाहिए? ये अजैविक घटक चाहिए। बिना इन अजैविक घटक को, जैसे जल चाहिए, वायु चाहिए, मृदा चाहिए, सूर्य का प्रकाश, बिना इनके ये जीवित नहीं रह सकते। मतलब बिना अगर ये नहीं है तो ये जीवित नहीं रह सकते, माने इन्हें जीवित रहने के लिए ये चीज़ें जरूरी हैं। पादप में भी पढ़ेंगे, जैसे पादप भी कई प्रकार के होते हैं। पहली बात तो हम लोग पढ़ेंगे जैसे जली जली पौधे हैं और ये स्थल पर लगने वाले, फिर इनके बारे में पढ़ेंगे, माने पादप अलग पढ़ेंगे, वन अलग पढ़ेंगे। माने यहाँ पे आपको अगर देखा जाए सबसे प्रमुख रूप से अगर हमें पढ़ना है तो यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ेंगे, एक तो वन पढ़ लेंगे, ठीक है, और एक टॉपिक छोटा सा आपका आता है कृषि, ठीक है, भारतीय कृषि के अंतर्गत इसको हम लोग पढ़ लें। मतलब देख रहे हैं ना, आ, ये एक तरह से दो चीज़ें हमने देखा आप लोग। पहली चीज़ तो देखा हम लोगों ने कि आ, ये जो पादप था, इस पादप के अंतर्गत हमें जो पढ़ना है टॉपिक वो वन पढ़ना है, भारत के प्रमुख वन, भारत के प्रमुख वनस्पतियां और कृषि पढ़ना है। तो वनस्पति वन हो गया एक में और कृषि पढ़ लेंगे इसके अंतर्गत। और यहाँ पे मृदा मिट्टी है तो वायुमंडल में, वायुमंडल स्थलमंडल में, पर्वत पठार मैदान में मिट्टी पढ़ लेंगे, क्योंकि मृदा हमने यहाँ पे पहले टॉपिक में डाला हुआ था। अब आगे अगर हम देखेंगे, अब इन वन इन वन और ये जो जीव जंतु हैं, इन सभी को मिलाकर हम क्या कहते हैं, जीवमंडल कहते हैं। आइए हमें जानते हैं कि जीवमंडल क्या होता है। सबसे पहले मैं छोटा सा डायग्राम क्रिएट कर रहा हूं। जैसे ये हमारा हो गया, सबसे पहले हम लोगों ने क्या लिखा था, जलमंडल। जैसे ये हमारा हो गया जलमंडल, ये हो गया हमारा क्या, जलमंडल। तो जलमंडल किसे कहते हैं, जरा कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि जलमंडल किसे कहते हैं, ठीक है। जलमंडल किसे कहते हैं कमेंट करके बताइएगा। पृथ्वी पर और समस्त भूभाग जो जल से मग्न हो, जल से ढका हुआ हो, उसे हम जलमंडल की श्रेणी में रखते हैं। पूरे पृथ्वी पर लगभग सत्तर दशमलव आठ या इकहत्तर परसेंट भूभाग पर फैला हुआ है। इसे हम क्या कहते हैं, जलमंडल के अंतर्गत रखते हैं। जैसे महासागर, नदियाँ, झील, तालाब, ये सभी क्या आते हैं, आपके जलमंडल के अंतर्गत आते हैं। दूसरा अगर हम यहाँ पे देखें, छोटा सा हम और बगल में इसका डायग्राम बनाते हैं, तो हमने यहाँ पे देखा ये हो गया हाइड्रोस्फीयर जलमंडल, फिर हमारा है वायुमंडल। वायुमंडल वायुमंडल क्या है, इसे हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। ये पूरी पृथ्वी के चारों तरफ फैला हुआ है, इसे हम एटमॉस्फेयर के नाम से जानते हैं। फिर अगला आता है लिथोस्फीयर। अगर हम लिथोस्फीयर की बात करते हैं तो हम अगर हम लिथोस्फीयर की बात करते हैं तो लिथोस्फीयर के अंदर क्या आता है आपका, आता है यहाँ पे स्थल मंडल। क्या आता है, स्थल मंडल। अब देखिए इन सभी मंडलों पर अपना जीवन होता है। मेरी बात को ध्यान समझने का प्रयास करिएगा, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, नौकरी करनी है, इसलिए इस बात को ध्यान समझने का प्रयास करिएगा। देखिए इन समस्त जो जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल है, इन सभी पर जीवित रहने के लिए आ, सभी पे जीवन है। जैसे अगर पूछा जाए कि जलमंडल पर आ, क्या जैवमंडल होता है, जी हाँ, आपने देखा होगा कि जैवमंडल पर जलमंडल कैसे होगा, जैवमंडल पर जलमंडल पर जैवमंडल कैसे होगा, माने जलमंडल का वह हिस्सा जहां पर किसी भी जीवधारी को स्वतंत्र रूप से जीवन जीने की स्वतंत्र अनुकूल दशाएं प्राप्त होती हैं, हम उसे जलमंडल का जैवमंडल कहते हैं। जैसे महासागर की वह अधिकतम गहराई जहां तक किसी भी जीवधारी को, कोई भी पृथ्वी का कोई भी जीवधारी हो, स्वतंत्र रूप से जीवन जीने की अनुकूल दशाएं मिलती हो, हम उसके क्या कहते हैं, हम उसे जलमंडल का जैवमंडल कहते हैं। क्या संपूर्ण जलमंडल पर स्वतंत्र रूप से जीवन जीने की दशाएं, जैसे क्या हम जलीय जीव कहलाएंगे? नहीं, क्योंकि हम जल में तो रह सकते हैं लेकिन उसके लिए कृत्रिम संसाधन का प्रयोग करके। लेकिन यहाँ पर इस बात का ध्यान देना है, यहाँ पर हमें कृत्रिम संसाधन का शब्द का प्रयोग नहीं करना है, केवल प्रकृति रूप से अनुकूल दशाएं प्राप्त हो उसे हम जलमंडल का जैवमंडल कहते हैं। फिर आगे आएंगे वायुमंडल। माने वायुमंडल की वो अधिकतम ऊंचाई जहां पर किसी भी जीवधारी को जीवित रहने के लिए स्वतंत्र रूप से अनुकूल दशाएं प्राप्त हो उसे हम क्या कहते हैं? हम उसे वायुमंडल का जैवमंडल कहते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर हमें मिलता है स्थल मंडल। तो स्थल मंडल में भी जैवमंडल है, माने स्थल मंडल का वह हिस्सा, वह भूभाग जहां तक किसी भी जीवधारी को स्वतंत्र रूप से जीवित रहने के लिए सम, समस्त भौतिक दशाएं अनुकूल हो उसे हम स्थल मंडल का जैवमंडल कहते हैं। जैसे पृथ्वी के ऊपर हम आप रहते हैं, क्या हम आप लोग ऑक्सीजन सिलेंडर लगा के चलते हैं नॉर्मल रूप से? नहीं, तो ये हमारा क्या है, जैवमंडल हो गया। ठीक, पृथ्वी की वह गहराई, जैसे चूहा, मूस, मूस कहाँ रहता है? वो तो बिल में रहता है ना। तो जब मूस बिल में रहेगा इसका मतलब बिलिया में कहाँ है, वो मास्क लगा के तो जाता नहीं, तो इसका मतलब वो है कि उसका भी क्या है, जैवमंडल हो गया। माने सांप कहाँ रहता है? जमीन में रहता है, बिल में रहता है, बिच्छू बिल में रहता है। माने पृथ्वी को अधिकतम गहराई जहां पर किसी भी जीवधारी को जीवित रहने की समस्त अनुकूल दशाएं प्राप्त हो उसे हम क्या कहते हैं, स्थल मंडल का जैवमंडल कहते हैं। इस प्रकार अंतर्गत तो हमें यह समझ में आया कि ये इतना हो गया जैवमंडल, ये क्या हो गया हमारा जैवमंडल। माने संपूर्ण पृथ्वी पर जैवमंडल नहीं है, कुछ क्षेत्र पर स्थित है, इसे हम बायोस्फीयर कहते हैं या हम इसे जैवमंडल कहते हैं। तो इन जैवमंडल के अंतर्गत हमें क्या पढ़ना होता है, ये पादप पढ़ने होते हैं एक नंबर पे। पादप में कृषि, वन, वनस्पतियां पढ़नी होती हैं, कैसे उगते हैं, इनके लिए जलवायु समीकरण क्या होना चाहिए। दूसरा अगर टॉपिक हमें कुछ पढ़ना होता है वो हम जीव जंतुओं के बारे में पढ़ते हैं। अगर देखा जाए पूरे पृथ्वी पर सबसे खतरनाक जीव जंतु कौन सा है तो बताइए कमेंट करके आपके आधार पर पूरे पृथ्वी पर सबसे खतरनाक जीव जंतु कौन सा है। तो हमें लगता है हम आपसे खतरनाक शायद ही कोई जीव जंतु होगा, कोई भी जीवधारी होगा, माने सबसे खतरनाक तो मनुष्य ही है। ठीक है, अब मनुष्य की वजह से क्या होता है, मनुष्य अपनी सुख सुविधाओं के लिए लगातार इनका उपभोग करता है, प्राकृतिक संसाधनों का, चाहे जैविक घटक हो चाहे अजैविक घटक हो, इन प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करता है, जिससे पर्यावरण में अस्थिरता उत्पन्न होती है। जब अस्थिरता उत्पन्न होती है तब वहां पर हमें कहते हैं पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। इसके बाद हम लोगों को क्या पढ़ना होगा, पर्यावरण प्रदूषण पढ़ना होगा। लेकिन पर्यावरण प्रदूषण के साथ साथ अब हमें एक बात और ध्यान देना होगा कि यहाँ पर जो जैविक घटक अजैविक घटक है, ये जैविक घटक और अजैविक घटक है, इनमें भी मनुष्य द्वारा या अन्य द्वारा प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होते हैं। इसलिए इनको बचाने के लिए आप हमको पढ़ना होगा, राष्ट्रीय उद्यान पढ़ना होगा, अभ्यारण्य पढ़ना होगा, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र पढ़ना होगा, ताकि उनकी उनको सुरक्षा दिया जा सके। इनके बारे में भी इन टॉपिकों को हमें अध्ययन करना है, कौन कहाँ कहाँ से पाए जाते हैं, भारत में कहाँ कहाँ पे फैले हुए हैं, किस लिए कौन सा है। ठीक है, अब आगे हम देखते हैं, जैसे आ, और आगे बढ़ेंगे तो हम यहाँ जीव जंतुओं के बारे में पढ़ेंगे, इनको भी संरक्षण किया जाता है, पादपों का भी संरक्षण किया जाता है। इन दोनों के लिए कौन कहाँ कहाँ पे है, जैसे आंदोलन देखा जाए कि हरित क्रांति आएगा, झूम कृषि आपका आएगा, ठीक है। इसके अंतर्गत किसके अंदर, पादपों को जीवधारियों के अंतर्गत प्रमुख आंदोलन पढ़ेंगे, जैसे आपने देखा होगा सुंदरलाल बहुगुणा का चिपको आंदोलन है, फिर आगे अप्पिको आंदोलन पढ़ेंगे, नर्मदा बचाओ आंदोलन पढ़ेंगे। इन सभी आंदोलनों को भी पढ़ेंगे क्योंकि वो सभी क्या है हमारे सिलेबस में, पाठ्यक्रम में है, और इनको भी एक एक करके हमें पढ़ते जाना है। अब जैसे एक बात और हम जाने कि क्या इतनी चीज़ें रहने के बाद क्या हमारे पर्यावरण संतुलित रहता है? तो यहाँ पर हम देखते हैं कि नहीं, कुछ चीज़ें ऐसी होती है, जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें आ, सभी लोग को मुझे लग रहा है सभी को जानना चाहिए, जैसे किसी भी पेड़ पौधों के लिए सबसे महत्वपूर्ण अगर कोई चीज़ चाहिए तो क्या चाहिए, वो पहला तो चाहिए उसे आ, सूर्य का प्रकाश। सभी पेड़ पौधों को जीवित रहने के लिए क्या चाहिए, सूर्य का प्रकाश, जिसे हम सनलाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, सूर्य का प्रकाश कहते हैं। ये हो गया सूर्य का प्रकाश, प्लस को क्या चाहिए, सी ओ टू चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए। क्या चाहिए, कार्बन। बिना इसके तो आप देखिए पेड़ पौधे जैसे हमारे लिए प्राणवायु है ऑक्सीजन, वैसे इनके लिए सी ओ टू होता है। प्लस इन्हें जल चाहिए, जल को क्या कहते हैं हम, एच टू ओ कहते हैं। फिर हमें ये देते क्या हैं, इसके बदले हमें ग्लूकोज देते, किसी किसी भी कॉम्प्लेक्स में दे सकते हैं। जैसे हमने मान लिया C six H twelve O six, मतलब ये किसी भी कॉम्प्लेक्स में दे सकते हैं, जिसे हम भोजन कह सकते हैं। इसे हम आम बोलचाल की भाषा में भोजन कह लेते हैं, इसे हम आम बोलचाल की भाषा में भोजन कहते हैं। किसी भी कॉम्प्लेक्स में देंगे, जरूरी नहीं जिस कॉम्प्लेक्स मैंने लिख दिया है इसी कॉम्प्लेक्स में दे, ये भोजन देते हैं। माने पेड़ पौधों को जब इतनी चीज़ें मिलती हैं तब हमें क्या देते हैं, भोजन देते हैं। माने पूरी पृथ्वी पर जो ये पादप है इन्हीं की वजह से पूरा जीवन है। अगर पादप ना होता तो पूरे पृथ्वी पर जीवन ना होता। सोचने वाली बात है कि पूरे पृथ्वी पर अगर पादप ना होता तो पूरे पृथ्वी पर जीवन भी ना होता। और इन्हें ही हम उपभोक्ता कहते हैं। अब कहें सर उपभोक्ता क्या होता है, आइए इनके बारे में भी हम लोग जानने का प्रयास आ, आ, उत्पादक कहते हैं, सॉरी इन्हें उत्पादक कहते हैं। मतलब ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करके। अब आपको ये बताना है कि प्रकाश संश्लेषण क्या है। मतलब सूर्य की उपस्थिति में जो हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं, ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं तथा जल से खनिज लवण आदि लेकर अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहते हैं। उस दौरान वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं। दूसरी बात यहाँ पे आपको जानना होगा कि कहीं कहीं सूर्य का प्रकाश मिलता है, सी ओ टू मिलता है, लेकिन एच टू ओ जिसे आप जल कहते हैं वो कम हो जाता है। जब कहीं पे जल कम हो जाएगा उस दशा में क्या होगा, कल्पना करिए जैसे आप घर से आपके घर पे पानी के संकट आ जाए, आपके घर में सबके घर लाइट से बिजली आ रही हो, पानी आ रही हो, मतलब लाइट का मतलब समरसेबुल हो या ऐसी पानी आ रही हो जहाँ से पूरे मोहल्ले का पानी बिजली से आ रही हो, बिजली ना हो तो पानी नहीं मिलेगा। उस दशा में आप क्या करते हैं, पानी की तलाश, क्योंकि जल है तो कल है, जल है तो जीवन है, ठीक है। तो उस दौरान हम आप क्या करते हैं, थोड़ा दूर जाते हैं पानी की तलाश में। अगर आप दूर से कहीं से पानी लेकर आएँ और पता चले आपको कि अरे आ, कोई आप पानी रखें और कोई आपसे हाथ पैर धुलना शुरू कर दे, उस दशा में आप क्या करेंगे? लेकिन उसको बेचारे को मारने इतनी दूर से दो किलोमीटर से हम पानी लेकर आ रहे हैं और आप इसे गिराना शुरू कर दिए। इस दशा में ऐसे पेड़ पौधे भी करते हैं। जैसे आप मौसम के अनुसार ढलते हैं, ठंडी गर्मी बरसात के मौसम में हम अपने आप को बदलते हैं, उनके आधार पर कपड़े पहनते हैं, ऐसे पेड़ पौधे भी अपने आप को एडजस्ट करना जानते हैं। अब ये करते क्या है, जैसे सूर्य का प्रकाश की जब हम बात करते हैं ये सभी कुछ मिलता है, लेकिन जहाँ पे पानी कमी है तो जैसे हम आप पानी की तलाश में तब तक भटकते रहते हैं जब तक पानी मिल ना जाए, तब उसी तरह इनकी भी कंडीशन होती है। ये तब तक इनकी जो जड़ें होती हैं जल की तलाश में लगातार ही गहराई को जाती रहती है, माने जल की तलाश में लगातार ही गहराई में जाती रहती है तब तक जब तक उन्हें पानी मिल ना जाए, जब तक उन्हें जल मिल ना जाए। ये बात आप लोग ध्यान जरूर दीजिएगा क्योंकि यहाँ से आपके परीक्षा में प्रश्न जरूर आते हैं। यहाँ पर हाँ एक बात और याद रखिएगा आप सब कि ये सूर्य ये पानी है उसके लिए माने ऐसे पेड़ पौधे की जड़ें क्या होती है, खूब लंबी जाएंगी और जब ज़मीन से पानी लेकर आएंगी तो वो नहीं चाहेंगे वो पानी बाहर जाए। जैसे जब हम जैसे हमें आपको पसीना होता है, ऐसे पेड़ पौधों को भी पसीना होता है। जैसे मतलब एज एग्जाम्पल इसे कभी कभी आपको गर्मी लगती है तो चलते चलो खेत में बैठा जाए तो हवाएं चलती हैं तो लगता है कि यार बड़ा ठंडा ठंडा हवा चल रहा है। तो ठंडा हवा कैसे चलता है इस बारे में भी हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। हवा ठंडा इस वजह से चलता है कि पेड़ों में भी वाष्पोत्सर्जन होता है और वाष्पोत्सर्जन की वजह से ही जब हवाएं चलती है तो उनके संपर्क में जब आते हैं पेड़ पौधे पत्तियाँ तो ठंडी हो जाती हैं। हमें क्या लगता है, हमें लगता है यार हवा बहुत ठंडा ठंडा चल रहा है क्या, तो वास्तविकता ये है कि उनके संपर्क में आने के बाद ऐसा होता है। तो दूसरी बात यहाँ पे हमें जानना होगा कि पेड़ पौधों में वाष्पोत्सर्जन हो तो ऐसे पेड़ पौधे जहाँ पे पानी मिल नहीं रहा, अगर कहीं से पानी मिल रहा है तो जड़ें काफ़ी गहरी होंगी, वाष्पोत्सर्जन ना हो इसके लिए या तो पत्तियां होंगी नहीं, अगर होंगी तो छोटी होंगी, ठीक है, पत्तियां होंगी नहीं, अगर होंगी तो छोटी होंगी और तने उनके थोड़े से मोटे होंगे। तो ऐसे पेड़ पौधों को हम लोग जीरोफाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? जीरोफाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? जीरोफाइट कहते हैं, मरुभिद कहते हैं, माने मरुस्थली पेड़ पौधों के नाम से जाना जाता है। ऐसे पेड़ पौधों क्या कहेंगे हम? मरुस्थली पेड़ पौधे, माने ऐसे जो पेड़ पौधे होते हैं मरुस्थली कहलाते हैं। जैसे आपने देखा होगा क्रैक्टस, नागफनी। नागफनी का तो जड़ें खूब लंबी होती हैं, उसमें पत्ते होते नहीं, अगर होती भी हैं तो छोटी होती हैं, नागफनी होता नहीं। क्रैक्टस, बबुल, खजूर, ये सभी क्या है? ये हैं जीरोफाइट के उदाहरण, इन्हें हम मरुस्थली पेड़ पौधे कहते हैं। अब बताइएगा पांच मरुस्थली पेड़ पौधों के नाम बताइएगा और उनकी खासियत बताइएगा कमेंट करके, साथ में इसकी नोट्स बनाते चलिएगा। वैसे अगर आपको नोट्स आदि की जरूरत हो तो यहाँ पर कॉल करके पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, आपके ऊपर है, ठीक है। लेकिन टेलीग्राम निःशुल्क क्लास के लिए ज्वाइन करिएगा क्योंकि देश हित राष्ट्र हित में निःशुल्क शिक्षा आपको बेसिक शिक्षा परिवार में आपको ला सकती है, इसलिए आप अपना बेहतर और बेस्ट भी देते रहिएगा। फिर हम लोग देखते हैं कि जीरोफाइट किसे कहते हैं। अब अगर आपसे पूछे मरुभित किसे कहते हैं, जीरोफाइट किसे कहते हैं, मुझे नहीं लगता आपको गलती होगी। यानी ऐसे पेड़ पौधे जिन्हें जल की कमी हो और उसको पूरा करने के लिए उनकी जड़ें काफ़ी लंबी हो, तो मतलब मरुस्थली पेड़ पौधों के एग्जाम्पल आप दे लेंगे। और मरुस्थल का जहाज किसे कहते हैं कमेंट करके बताइएगा। रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं कमेंट करके बताइएगा, क्यों कहते हैं ये भी बताइएगा। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो वहाँ बताइएगा, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो वहाँ बताइएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि पर्यावरण की जो सीरीज मैं पढ़ा रहा हूँ बहुत ही यहाँ से इससे बाहर आपका प्रश्न ही नहीं जाएगा। केवल एक लेक्चर आप देखेंगे और परीक्षा हॉल में बैठेंगे, यकीनन आपको लगेगा सर ने एक ही वीडियो में तो इतने सारे पढ़ा दिया, सारे प्रश्न तो यहीं से आ गए। हाँ, ऐसा पॉसिबल है, होगा भी, आगे देखते हैं। पता हमारे नोट से हूबहू प्रश्न आते हैं, बाईस बाईस तेईस तेईस प्रश्न हूबहू आते हैं। हाँ, तीस में तीस नहीं आते, हूबहू आते हैं। चाहे आप सुपर टेट की बात करें, चाहे यूपी टेट की बात करें, सी टेट की बात करें। आइए जीरो फाइट हो गया, लेकिन कभी कभी क्या होता है, ये जीरो फाइट को समझ में आ गया आपको ना, लेकिन कभी कभी कंडीशन ये होती है यहाँ पर कि पानी बहुत ज़्यादा डाल देते हैं। जैसे पानी है नहीं, अगर पानी बहुत ज़्यादा डाल दिया जाए तब क्या होगा? मान लीजिए पानी बहुत ज़्यादा डाल दिया जाए, उस दशा में क्या होगा? जैसे अभी आम का पेड़ लगाना है आपको, वहाँ पर ढेर सारा तालाब में लगा दीजिए तो क्या होगा बताइए? अगर उसे हम तालाब में लगा दें तो क्या होगा? आप कहेंगे सर तालाब में लगा देंगे, अगर हम तालाब में लगा देंगे तो भैया सड़ जाएगा वो। हाँ सड़ जाएगा, सही बताया आपने। सभी के अनुकूल दशाएं होती हैं। जैसे अगर हम ही को एक आध घंटे के लिए कह दिया जाए, दो घंटे के लिए अपने हाथ को पानी में डालिए, तो हाथ निकालेंगे तो मोटा हो जाता है। क्यों? कमेंट करके बताइएगा ऐसा क्यों होता है। तो ऐसे पेड़ पौधों में भी श्लेष्म झिल्लियाँ पाई जाती हैं ताकि वो सड़ने ना पाए, उनकी जड़ें पत्तियाँ चौड़ी चौड़ी होती हैं ताकि वो डूबने ना पाए। तो वो अपने आप को बचाने के लिए, अगर पानी ज़्यादा सड़ने से बचाने के लिए अपने आप को सर्वाइव कर जाती है। और ऐसे सर्वाइव करने के कारण ही ऐसे पौधों को हम लोग हाइड्रोफाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइड्रोफाइट कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइड्रोफाइट। मैंने हाइड्रोफाइट मैंने जलोभिद कहते हैं, जली पेड़ पौधों को हम लोग क्या कहते हैं? हाइड्रोफाइट। जैसे कमल हो गया, सिंघाड़ा हो गया, हाइड्रा हो गया। अब आपको पांच एग्जाम्पल देने हैं जो हाइड्रोफाइट हो, माने जहाँ पे जल ज़्यादा हो वहाँ पे ऐसी कंडीशन उत्पन्न होती है। अब इसके बाद भी एक और आता है कि इसके अलावा भी कुछ होता है। जी हाँ, ऑफकोर्स होता है। जैसे अगर इसके साथ साथ अगर हम नमक मिलाते हैं, माना कि हम यहाँ पे प्लस सॉल्ट, नमक, अगर आप नमक घोल देते हैं तो क्या होगा? जैसे किसी पेड़ पौधों में हमने नमक डाल दिया तो नमक डालेंगे क्या होगा? पेड़ खराब हो जाएगा, सड़ जाएगा। तो हमने यहाँ पे देखा और हमने आपने समझा कि नमक डालने में पेड़ पौधे सूख जाएंगे। उस दशा में आप क्या करेंगे? समुद्र किनारा जो है, हाँ समुद्र का किनारा जो है वहाँ पे क्या होगा? तो वहाँ पे हम लोग ये देखेंगे, आप लोग ये देखेंगे कि समुद्र किनारे क्या होती है, नमक बनती है। ठीक है, नमक क्या, चट्टान है, अभी चट्टान भी पढ़ना है, मृदा के अंतर्गत हमें चट्टान पढ़ना है, अभी चट्टान भी हम आगे पढ़ाएंगे आपको, क्योंकि देखिए यहाँ पे चार सेक्शन पढ़ना है, एक भौगोलिक सेक्शन पढ़ना है और पर्यावरणीय सेक्शन पढ़ना है। सभी सेक्शन को हम लोग को ध्यान से पढ़ना है, समझना है। तो हम यहाँ देखते हैं जब नमक मिला देते हैं तो पेड़ पौधे सूखने लगते हैं। तो ऐसे पेड़ पौधे जहाँ पे आ, नमक मिलते हैं वहाँ पे जो पेड़ पौधे होते हैं, जैसे नारियल हुआ, ये काफ़ी लंबे होते हैं, इनकी पत्तियाँ चौड़ी होती हैं, ऊंचे होते हैं, इनके तने जो होते हैं वो पतले होते हैं। हाँ, और ऐसे पेड़ पौधों को हम लोग क्या कहते हैं, कोई बताएगा? हेलोफाइट। क्या कहते हैं? हेलोफाइट कहते हैं।
क्या कहते हैं? हेलोफाइट कहते हैं। जैसे नारियल हुआ तो यहाँ पे क्या नमक की मात्रा बढ़ जाती है, सब कुछ है लेकिन यहाँ नमक बढ़ जाती है तो क्या होते हैं? हेलोफाइट कहलाते हैं। ऐसे बहुत सारे हैं, एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे और इसके बारे में लवण भेद कहते हैं, इसे आगे आगे पढ़ते रहेंगे। बहुत सारे ऐसे टॉपिक हैं जो आपकी परीक्षा में सीधे सीधे पूछे जाते हैं। तो इसके अलावा एग्जाम्पल बताइएगा, जैसे एक मैंग्रोव वन भी होता है। आइए मैंग्रोव वन के बारे में थोड़ी सी बात आपको बता दूं। एक होता है मैंग्रोव वन। अगर मैं मैंग्रोव वन आपसे पूछूं तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग मैंग्रोव वन तुरंत बता लेंगे। जरा कमेंट करके बताइए कितने लोग को मैंग्रोव वन पता है। देखिए मैंग्रोव वन क्या है, इसे डेल्टाई वन भी कहते हैं। ये भी हमारे सिलेबस पाठ्यक्रम में है और यहाँ पर भी हमें उसको भी समझना है, जानना है। मैंग्रोव वन को भारत में जो है सबसे बड़ा सुंदरवन के नाम से भी जानते हैं। कैसे? ये भारत और बांग्लादेश के बीच बनता है। जैसे इधर से हमारी एक नदी आती है, मैंने ऊपर भी बताया था, सबसे पहले जब निकलती है तो सांगपो को जो ब्रह्मपुत्र कहते हैं, दिहांग नाम से बाद में प्रवेश करती है, इधर से गंगा आती है, दोनों के डेल्टा बनता है जिसे हम सुंदरबन डेल्टा कहते हैं। कौन सा डेल्टा? दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा जो होता है वो क्या है? सुंदरवन डेल्टा है, ठीक है। इस सुंदरबन डेल्टा में जो है मैंग्रोव वन पाया जाता है। वैसे मैंग्रोव वन भारत के पश्चिमी क्षेत्रों में पाया जाता है, कच्छ के रण में भी पाया जाता है, उसको हम मैंग्रोव वन में पढ़ेंगे। तो सुंदरबन डेल्टा में वन पाया जाता है, उसे मैंग्रोव वन कहते हैं। कौन से कहते हैं? मैंग्रोव मैंग्रोव वन। मैंग्रोव वन को हम सुंदरवन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? सुंदरवन कहते हैं। क्यों सुंदरवन कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे सुंदरी के वृक्ष बहुतायत पाए जाते हैं, इसलिए हम सुंदरवन के नाम से भी इसे जानते हैं। इसकी सबसे बड़ी विशेषता क्या होती है सुंदरी के वृक्ष की? जैसे बहुत सारे पेड़ पौधे होते हैं जो हमने आप देखते हैं, सबकी जड़ें नीचे जाती हैं। जैसे बरगद है, उसकी भी जड़ें नीचे जाती है, लेकिन टहनियों को मजबूत देने के लिए वो नीचे की तरफ लटकती जाती है ताकि उनका तना पेड़ टूटने ना पाए। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि यहाँ पर हम समझेंगे कि जो सुंदरवन हमारा है, यहाँ पे सुंदरी के वृक्ष होते हैं, इनकी भी जड़ें क्या होती है, ऊपर तरफ निकलती हैं, इसलिए ऊपर तरफ निकलती हैं ताकि ये आ, सांस ले सके। तो दलदली भूमि में ही प्रायः पाए जाते हैं, दलदली भूमि हुआ या डेल्टाई वन, सुंदरवन वहाँ मिलते हैं, इसलिए सुंदर के वृक्ष मिलते हैं, इसलिए सुंदरवन भी इसे कहते हैं। और मैंग्रोव वन इसको नाम ही है, आप तो जानते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बात और है, यहाँ पर एक शेर पाया जाता है। अच्छा, शेर और बाघ में अंतर होता है। क्या अंतर होता है? देखिए, शेर को बड़ी बड़ी दाढ़ी होती है, बाघ को दाढ़ी नहीं होती, ठीक है। तो आप बताइएगा क्या आप इससे सहमत है कि नहीं। जैसे यहाँ पे एक बंगाल टाइगर पाया जाता है, दुनिया में सबसे कहाँ पाया जाता है? केवल सुंदरबन में। वो आ, उसकी क्या होता है, बाघ पर सफ़ेद कलर की पट्टी होती है। जिस बाघ के ऊपर सफ़ेद कलर की पट्टी आपको दिख जाए तो मान लीजिएगा कि आप किसको देख रहे हैं, बंगाल टाइगर देख रहे हैं, और वह दुनिया में केवल सुंदरबन में मिलता है। बंगाल टाइगर के बारे में जानते हैं कि उसकी दहाड़ बहुत तेज होती है, वो हमसे चार गुना ज़्यादा देख सकता है। और उसकी बड़ी बात है, अगर पत्तियां सरसराहट हो रही है तो ये बाघ जान जाता है किस वजह से हो रही है, क्या कोई मनुष्य गतिविधि कर रहा है या जानवर की वजह से। अपनी मूत्र से वो अपनी सीमाओं को सील करता है। बाघिन को बचाने के लिए वो अलग तरह की आवाज़ें निकालता है। प्रायः आपने ऐसे परीक्षाओं में पढ़े होंगे, तो आगे हम बढ़ते हैं। तो ये सुंदरवन में पाया जाता है।
और अभी तो बहुत कुछ पढ़ना है, तो मतलब केवल लेक्चर वन में केवल हम इंट्रोडक्शन दे पा रहे हैं कि हमें कैसे पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें, भाई एक टॉपिक भी खत्म हो जाएगा, उसके बाद एनवायरनमेंट का जो परिचय वो खत्म हो जाएगा, फिर अगला सेक्शन की शुरुआत भी करेंगे हम लोग। फिर हम यहाँ पे देखते हैं कि जीरो फाइव हो गया, सूर्य का प्रकाश हो गया, फिर जीव जंतु के बारे में प्रमुख क्या है, इनका अध्ययन कैसे किया जाता है। फिर आपकी ये जो पर्यावरण किससे बना, सर ये तो मंडल सोलर सिस्टम है, तो सूर्य इसका सबसे बड़ा ऊर्जा का स्रोत है। तो सूर्य को पढ़ने के बाद पहले हम सूर्य पढ़ेंगे, जब सूर्य पढ़ेंगे तो इसके आठों ग्रह पढ़ना पड़ेगा, ये भी परीक्षा में आपके आया है, पूछा भी है, पाठ्यक्रम में भी है। तो फिर हम इनको पढ़ लेंगे तो हमारा क्या होगा, सौरमंडल हो जाएगा। फिर चंद्रमा पढ़ लेंगे क्योंकि चंद्रमा भी हमारी पृथ्वी से सटा हुआ है, यहाँ से भी प्रश्न आपके यूपीटीटी में आ चुके हैं। फिर मूवमेंट ऑफ the earth पढ़ेंगे, पृथ्वी की गतियाँ पढ़ लेंगे, दिन रात कैसे होता है और ऋतु कैसे परिवर्तन होता है, इन टॉपिकों को हम लोग को पढ़ना है, एक एक करके पढ़ेंगे। फिर चट्टान पढ़ लेंगे, चट्टान पढ़ने के बाद फिर दिन रात कैसे होता है इनको भी पढ़ लेंगे। लेकिन उसके साथ साथ अन्य भी टॉपिक को ध्यान रखना होगा। भूकंप, ज्वालामुखी, यहाँ से प्रश्न आप क्या है याद होगा कि दुनिया का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत क्या है, ये पूछा है, यूपी टेट का पूछा है, इनको भी पढ़ लेंगे। फिर महासागर पढ़ेंगे। ये देखिए कहीं ना कहीं इनसे जुड़ा हुआ, लेकिन पिछले दो सालों से हमने और आपने ये देखा है कि ये जो जीव जंतु पादप, इसे बायो के सेक्शन में बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो हमें बायो का सेक्शन भी इस बार पूरी तरह से क्लियर करना है, क्योंकि हम नहीं चाहते आप अगर E-Learning with Durgesh से जुड़े, मुझसे जुड़े ना जुड़े, अगर E-Learning with Durgesh से जुड़े सफलता आपका निश्चित हंड्रेड परसेंट हो। इस बात की गारंटी है कि पर्यावरण इससे बेहतर कहीं आपको नहीं मिलेगा, इस बात की सौ प्रतिशत गारंटी है। जितना कम में जितना ज़्यादा आपको मिल जाएगा, मैंने वही चीज़ें जो परीक्षा में आती हैं। आप किसी भी सीनियर से पूछेगा क्या E-Learning with Durgesh पे जो दुर्गेश सर पहले पढ़ाते थे, अब एज ए गेस्ट फैकल्टी के रूप में आकर निःशुल्क पढ़ाते हैं, क्या वैसा पर्यावरण कोई पढ़ाता? ये घमंड की बात नहीं, ये गर्व की बात है। चाहे सामान्य अध्ययन की बात करें, शिक्षक भर्ती लिखित परीक्षा के लिए, चाहे इसकी बात करें, कहीं कोई तोड़ नहीं है इसका। कहने के लिए कुछ भी कह सकते हैं आप, हम भी कह सकते हैं, लेकिन सच्चाई सच्चाई रह जाती है। उसके बाद इतना पढ़ने के बाद भारतीय संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आपको पढ़ना होगा, वो भी मैं आपको उपलब्ध कराता रहूँगा, तो आप लोग जुड़े रहिएगा। डेली टेलीग्राम पे जरूर जुड़िएगा, durgesh sir search करके E-Learning with Durgesh, जहाँ आपको निःशुल्क मटेरियल मिलता रहेगा। Facebook page E learning with Durgesh, Instagram E learning with Durgesh, मेरी भी आईडी है, चाहे मुझसे भी जुड़ सकते हैं। और durgesh sir Instagram पे है, मैसेज कर सकते हैं आप, हमें फॉलो भी कर सकते हैं अगर आपकी इच्छा हो तो, ठीक है। उसके साथ साथ फेसबुक पेज E-Learning with Durgesh आपको पता ही है, मेरा भी खुद का भी चैनल है, क्योंकि मेरा चैनल नहीं, मैंने आपको पहले बताया गेस्ट फैकल्टी के रूप में पढ़ाता हूँ। बेसिक लर्निंग विद दुर्गेश मेरा चैनल है, उसे भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। वो गरीब बच्चों के लिए मैंने बनाया है ताकि उन्हें मैं निःशुल्क पढ़ा सकूँ। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये हमारा सिलेबस रहा, पाठ्यक्रम रहा। कल हम लोग इसकी और आगे पढ़ेंगे, एक एक करके कदम को जानते हैं कैसे क्या क्या चीज़ें हुई, कैसे चीज़ों को हमें पढ़ना है। तो क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा पाठ्यक्रम देखने में लगता है, लेकिन हम आपको लगभग तीस दिन में संपूर्ण पर्यावरण खत्म कर देंगे, सारे पूरे पाठ्यक्रम को। तो क्या आप लोग तैयार हैं पढ़ने के लिए? कितने लोग ऐसे हैं जो E-Learning with Durgesh पर मेरे साथ पर्यावरण पढ़ना चाहते हैं? कितने लोग ऐसे हैं जो सिलेक्शन चाहते हैं? यूपीटीटी की महागाथा में मैं आपके साथ प्रतिदिन हाजिर रहूँगा आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग रेस के घोड़े हैं और रेस के घोड़े रेस में अच्छे लगते हैं, खेत में नहीं। तो यकीनन आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करने तो पहुँचाइएगा। कार्बन चक्र क्या है, कैसे ऑक्सीजन चक्र क्या होता है, उत्पाद क्या होता है, जो पारिस्थितिकी तत्व का पिरामिड कैसे होता है, खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला, इन सभी को पढ़ना है। लेकिन एक एक दिन में एक एक टॉपिक को पढ़ना है, एक ही दिन में नहीं खत्म करना है। और दस परसेंट का जो नियम है लिंडमान का, उसको भी पढ़ना है। क्योंकि जानते हैं ऊर्जा जब एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में जाती है तो दस परसेंट जो ऊर्जा है वो ट्रांसफर होती है, नब्बे परसेंट ह्रास होती है, माने वन बाई टेन ट्रांसफर होती है और नाइन बाई टेन ह्रास होती है। इन तथ्यों को भी हमें पढ़ना है और जानना है, जानते रहना है। तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। लेकिन मैं छोटा सा सवाल पूछूंगा, उसके बाद मैं आप इस वीडियो पे बाहर जाएंगे। वायुयान को, हवाई जहाज को उड़ने के लिए सबसे प्रमुख मंडल कौन सा है? हवाई जहाज को उड़ने के लिए सबसे प्रमुख मंडल कौन सा है? कमेंट करके कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।